इस लेक्चर में जो चीज़ हम देखने वाले हैं दैट इज ईडीए चुटकियों में कैसे करना है चार लाइब्रेरीज को यूज करते हुए। टाइम नहीं ज़ाया करना हमने, स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको यहाँ पे स्क्रीन शेयर करके एक मैंने एनवायरनमेंट बनाया है, ईडीए एनवायरनमेंट, ठीक है। इसके अंदर मैंने क्या किया है वो आपको दिखाता हूँ। नजर आ रही है स्क्रीन आप लोगों को? होपफुली आ रही है, ठीक है। तो मैंने कोंडा क्रिएट ईडीए एनवायरनमेंट किया यहाँ पे, और इसके अंदर मैंने Python का वर्जन 3.10 इंस्टॉल किया है। ये दो कमांड मैंने रन की हैं, एक है conda create minus n EDA environment, and the second one was after activating the environment you have to install Python 3.10, 3.11 नहीं करना, ये लड़ पड़ते हैं आपस में फिर, ठीक है, समझ आ गई। अब आपने क्या करना है, इनमें ये सारी लाइब्रेरीज इंस्टॉल करनी है। Pip install data prep, y data profiling, sweetviz, autoviz, ये स्पेस के साथ, और एंड पे आपने करना है आईपीवाई कर्नल। ये तो पता है ना क्यों करना है। मैं इन सभी को कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पे इनको पेस्ट करूंगा क्योंकि मेरा यहाँ पे एनवायरनमेंट एक्टिवेटेड है। मैं इसको पेस्ट करता हूँ, साथ में माइनस वाई कर देता हूँ कि यार तुम जैसे इंस्टॉल करना चाहो कर लो। लेट्स रन दिस. और मेरे पास यहाँ पे प्रॉब्लम आ गई, क्या आ गई प्रॉब्लम, लेट्स सी। कहता माइनस वाई हमने नहीं मानना। क्यों नहीं मानना भाई? हाँ सच, इसमें माइनस वाई नहीं होता, पिप में नहीं होता माइनस वाई, सॉरी, वो ठीक कह रहा है, साढ़े को भी गलती हो जाती। तो ये वाली मैंने लाइब्रेरीज इंस्टॉल कर ली। मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ ताकि आप देखते जाएं। इट विल टेक टाइम क्योंकि ये बहुत हैवी किस्म की लाइब्रेरीज इंस्टॉल हो रही हैं। और जैसे ये लाइब्रेरीज चार आपके पास इंस्टॉल हो जाएंगे, डेटा प्रेप के नाम से है, वाई डेटा प्रोफाइलिंग के नाम से है, स्वीट विज के नाम से है, ऑटो विज के नाम से है, तो ये चार लाइब्रेरीज आपको चुटकियों में ईडीए करके दे देंगी। एक एक भी यूज करें दैट्स फाइन। देन आपने आईपीवाई कर्नल क्यों किया, ताकि आपके पास जुपिटर नोटबुक यहाँ पे रन कर सके, ठीक है। अब इसके अलावा भी इसने दो लाइब्रेरीज और मांग रही हैं जो मैं बाद में इंस्टॉल करता हूँ, which are pip install nbformat and scikit-learn। ये दो लाइब्रेरीज आपने बाद में भी इंस्टॉल करनी क्योंकि these two libraries are important for rendering and doing some machine learning things। क्योंकि ये ऑटोमेट जो काम हो रहा है ये बेसिकली आपको डिफरेंट लाइब्रेरीज करके दे रही हैं। देख रहे हैं ना कितना टाइम लग रहा है, आवाज आ रही है ना, साथ साथ करते जाएं फिर इसको।
ये जितनी देर तक ये चीज़ें इंस्टॉल हो रही हैं, आपको एक और लाइब्रेरी मैं बता देता हूँ जिसका नाम है स्किमपाई। स्किमपाई ये डेटा को व्यू करने के लिए यूज होती है, ठीक है। सो ये वो लाइब्रेरीज हैं which are going to save a lot of time. जो मैं स्टार्ट में इन्फो और डेटा की कंपोजिशन और सारा कुछ किया था ना, वो स्किमपाई ने सेकंड्स के अंदर करके दे देना। और आप हैरान होंगे तो फिर हमने पहले काम क्यों किया, उसकी रीज़न क्या है भला। कभी-कभी ये लाइब्रेरीज नहीं आपको चाहिए होती हैं, आपको कोड्स चाहिए होते हैं जो आप ऐप्स के अंदर डालते हैं, ठीक है। So we need to wait until this finishes. आप लोगों में से किस किस ने इंस्टॉल कर लिया ये कमेंट सेक्शन में बताते जाया करें, गपशप लगाते जाया करें। अच्छा खासा टाइम लगना है इन चारों को, ठीक है। मैंने पहले भी बताया था आपको, तो अच्छा है आप वीडियो को चलते रहने दें अगर आप यूट्यूब पे बाद में देख रहे हैं। So it's a kind of nice thing. अच्छा जी, वो हो गई है इंस्टॉल। अब मैं ये वाली इंस्टॉल करता हूँ, कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ एंड देन एंटर। जो रेडी होंगी ना वो रेडी वहीं पे आ जाएंगी। तो इतनी ज़्यादा लाइब्रेरीज हम किस लिए कर रहे हैं? सिर्फ एक ईडीए की खातिर, एक ईडीए की खातिर। और आज आपको एक मैं बात बता दूं जो अक्सर औकात मैं लेक्चर्स में बता रहा होता हूं कि ईडीए जो है या data pre processing, data pre processing जो है वो 80% ऑफ द टाइम data scientist करते हैं, ठीक है, और 20% आप Machine Learning पे लगाते हैं। तो ये बात याद रखिएगा। बाय द वे, टाइम ज़ाया किए बगैर ये एक एरर हमारे पास आई है डेटा प्रेप की, हम इसको बाद में रिजॉल्व करते हैं, अभी पहले अपना काम जो है उसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप करेंगे import pandas as PD, import seaborn.
as S N S. ये दो मैंने कर ली, ठीक है। उसकी रीज़न क्या है, मैं सिर्फ अपना एनवायरनमेंट चेक करने वाला हूँ, तो यहाँ से मैं नया एनवायरनमेंट सेलेक्ट कर लूँगा ई डी ए इन बी। तो इनको मैं रन करके देखता हूँ क्या ये मेरे पास रन हो रही हैं। अगर यहाँ पे कोई मसला आया तो इट मीन्स कि मेरा एनवायरनमेंट ख़राब है। एनवायरनमेंट ठीक है। अब मैं डेटा लेके आता हूँ। इस वक्त डेटा हम नया वाला लेंगे, S N S dot load data set, और इसके अंदर टाइटैनिक पहले करते हैं, फिर आपको मैं दूसरे डेटा सेट्स पे दिखाता हूँ करके, ठीक है। ये हो गया जनाब, ये हमारे पास आ गया डेटा, डेटा हमारे पास आ गया। सबसे पहले आपको मैं स्किम पाई चला के दिखाता हूँ। लेट्स रन स्किम पाई। जो काम हमने इतना टाइम लगा के किया है ना, ये देखिएगा जरा। फ्रॉम स्किम पाई इंपोर्ट स्किम, और हमने सिर्फ स्किम करना है डीएफ को, एंड हियर यू गो। लो जनाब, डेटा की पूरी समरी आपके पास है। Data summary, number of rows कितनी है, नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं, ठीक है। डेटा टाइप्स कितनी कितनी है, string, integer, float, category, boolean. समझ आ गई बात की? फिर आपके पास कैटेगरीज क्लास जो है, डेक जो है, ये दो कैटेगरिकल वेरिएबल हैं, और बाकी आपके पास नंबर कितने कितने हैं, सर्वाइव्ड क्या आ रहा है, ठीक है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो ये प्रॉपर आपके पास पूरी एक एंड टू एंड आपके पास रिजल्ट आ गया। और बाय द वे ये यहाँ से कुछ स्किप कर गया, यहाँ से कुछ वैल्यू ये स्किप कर गया। So you can increase the number of printing here कि आप जब, आप जब इसको रन करें तो आपके पास प्रॉपर सारे का सारा, अ, जो है वो मवाद आए। For example now it's fully loaded, ठीक है। समटाइम्स ये आपको नंबर शो करवा देता है कि इससे आगे भी कुछ है। तो आपके पास हर एक कैटेगरी, स्ट्रिंग, बुलियन, हर किसी का यहाँ पे रिजल्ट आ गया। तो डेटा की पूरी समरी आपके हाथों में विद इन फ्यू सेकेंड्स, ठीक है। तो स्किम पाई का ये फायदा है। अब चलते हैं बाकियों की तरफ। ओके जी, सबसे पहले हम करते हैं डेटा प्रेप को यूज, और उसके लिए हम करेंगे जनाब from data prep dot E D A import create underscore report. ये हम एक, एक इसका जो फंक्शन है उसे इंपोर्ट करेंगे, और मैंने सिंपली क्रिएट रिपोर्ट को डीएफ पे लगा देना है। दैट्स इट। लेट्स सी क्या होता है। होपफुली ये कोई एरर ना दे, क्योंकि पहले ये इंस्टॉलेशन के दौरान कोई मसला कर रही थी और अभी भी कर रही है।
अगर ये एरर देगी we will resolve that later on. By the way इस कोड के साथ आपके पास चल जाएगी ये। एरर मेरे पास क्यों आ रही है? पांडास के वर्जन की वजह से आ रही है, ठीक है, क्योंकि जो हमने स्किमपाई की ना उसने पांडास का वर्जन जो है वो अपडेट कर दिया था, इस वजह से। तो इस एरर को हम देखते हैं। बाय द वे ये हमारे पास डेटा प्रेप इस कोड से चलेगी, इसकी मैं आउटपुट को बंद करता हूँ, बाकी पहले आपको दिखा देता हूँ, then we will resolve this error. अगला जो हमारे पास होगा, सिंपली आपने अपना डेटा लेके आना है और उसके अंदर चीज़ों को रन करी जाना है। अगली हमारे पास है from pandas profiling, from pandas profiling import profile report, ये हमने इंपोर्ट करना है, ठीक है, और इसको हमने प्रोफाइल रिपोर्ट को टीएफ पे लगाना है। लगाने के बाद हम इसका टाइटल भी दे सकते हैं यहाँ पे, टाइटैनिक ईडीए। नजर आ रही है ना स्क्रीन? लेट्स सी, ये हमारे पास थोड़ा टाइम लेगी and it will run pandas profiling for us, ठीक है। होपफुली इसमें कोई एरर नहीं आएगी, अगर एरर आती है देन वी विल सी। अक्सर औकात ये 93 पे ना अटक के रह जाती है और फिर बड़े मसले होते हैं, और ये टाइम लेगी डिफरेंट सिस्टम्स में ना, अच्छा खासा टाइम लेता है पांडास प्रोफाइलिंग। ये जितनी देर रन हो रही है मैं डेटा प्रेप का एक अलहदा इन्वायरमेंट बनाने लगा हूँ, conda create minus n data prep, और इसके अंदर Python is equal to three point ten minus y, ताकि इसका अलहदा से इन्वायरमेंट बना के हम चेक कर लें। ईडीए कभी ख़राब हो ही नहीं सकता। ईडीए का मतलब यह है कि इन्फॉर्मेशन देना डेटा के बारे में, तो डेटा, डेटा में जो होगा वो आपको दिखाते रहेंगे। लो जनाब, मैनू लगता है जेह्ड़ा पीसी मैं यूज़ कर रहा हूँ वो भी गर्म हो गया, सो वो हीट अप हो गया आई थिंक सो। बहरहाल ये चार लाइब्रेरीज हैं, इनको आप यूज़ कीजिएगा। मैं नोटबुक आपको भेज देता हूँ जिस तरीके से आपने इसे यूज़ करना है, E D A dot I P Y N B के नाम से, तो आप इसको ज़रूर देखें, E D A dot I P Y N B. ये भी आपको मिल जाती है डिस्कॉर्ड के अंदर, and then you can work on this. मेरा जो कनेक्शन लूज हुआ है, I still have to deal with it, then I will show you. या अदरवाइज आपको मैं मैकबुक पे अगर दिखा दूं तो वो ज़्यादा बेहतर है। मेरे पास यहाँ पे डेटा प्रेप चल पड़ा है। जस्ट अ मिनट, ये देखें जी, स्क्रीन आपके सामने नजर आ रही है, ये है जी। इस तरीके से आपका ये वाला क्रिएट रिपोर्ट का फंक्शन चलता है इन डेटा प्रेप। ये डेटा प्रेप मैंने चलाया, आप देखें ये पूरे डेटा सेट की एच टी एम एल फाइल बन के आ जाती है। इसकी पूरी रिपोर्ट यहाँ पे पड़ी है, इतने नंबर ऑफ वेरिएबल्स हैं, नंबर ऑफ रोज इतनी है, नंबर ऑफ मिसिंग सेल्स इतने हैं, मिसिंग सेल्स की परसेंटेज क्या है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। और यहाँ पे इसकी इंसाइट है कि हर वेरिएबल में कितने परसेंट वैल्यू मिसिंग है, कितने परसेंट ओरिजिनल है, क्या चीज़ चल रही है, स्क्यूड है, नॉन स्क्यूड है, नॉर्मल है, नॉन नॉर्मल है, so on and so forth. And then आपके पास आप वेरिएबल को सिलेक्ट करें यहाँ से, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लूँ लाइक दिस। मैं यहाँ पे अपना वेरिएबल सेलेक्ट करता हूँ और उसका सर्वाइव्ड और नॉन सर्वाइव्ड आता है। ऑटोमेटिक प्लॉट बने हुए हैं, पी क्लास का प्लॉट, और हर चीज़ का प्लॉट आपके सामने हाजिर है, चेक करें, ठीक है। फिर उनका इंटरेक्शन, दो चीज़ों का इंटरेक्शन, मैं एज और फेयर का इंटरेक्शन करना चाहता हूँ, ये लें जी आपके सामने इंटरेक्शन भी। कोरिलेशन मैट्रिक्स जो मैंने आपको दिखाया था, हियर यू गो, सारे का सारा आपके पास है। एंड देन मिसिंग वैल्यूज की परसेंटेज, ये पूरे का पूरा एक मैप बन के आपके सामने आ गया है, किसमें मिसिंग वैल्यूज ज़्यादा हैं, ये चेक करें। डेक में ज़्यादा थी ये आ गई, यहाँ पे मिसिंग है, जो प्रेजेंट है वो वहीं पे है। So you can view missing values as well. यही नहीं, अभी मैंने सिर्फ एक टैब दिखाई है आपको, ओवरव्यू में आप जा सकते हैं, ये दूसरी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे क्लिक करके स्पेसिफिक वेरिएबल के ऊपर जा सकते हैं, इंटरेक्शन में जा सकते हैं, and then you can jump on each and everything. तो इसका मतलब जो मैंने चार स्टेप आपको दिखाए थे, कोरिलेशन, वेरिएबल्स का लिंक, कंपोजिशन ओवरव्यू में आ जाती है, एंड देन मिसिंग वैल्यूज वगैरह आ गई, ठीक है। This is how you can work on things. और ये एक मैंने आपको दिखाई है, just imagine the power of other libraries, और वो इससे भी बेहतर चलती हैं। बहरहाल मेरे पास जो सिस्टम ही रीस्टार्ट कर दिया उसने दूसरे वाला, मैं इसको पोंडा, पांडास प्रोफाइल को यहाँ पे रन करके देखता हूँ, अगर ये मेरे पास रन करती है then I will show you pandas profiling as well. Name df is not defined, कर देते हैं जी df भी डिफाइन होपफुली, क्योंकि जब ये मैंने पहले चलाई थी ये बहुत ज़्यादा रैम रिक्वायर करती है, ये माइंड में रखिएगा। S N is in not defined, अच्छा भाई।
होपफुली ये यहाँ पे रन करेगी, अगर इसने रैम का कोई लुच ना तला तो। जारी बात है it takes a lot of power, इस वजह से दूसरी लाइब्रेरीज जो हैं वो पांडास प्रोफाइलिंग को रिप्लेस कर रही हैं। आप में से कितने लोगों ने ये लाइब्रेरीज यूज की हैं? स्किम पाई हो गई, data prep, pandas profiling, Sweetviz and AutoViz, ये आपको पता है इन लाइब्रेरीज का। नहीं पता तो इनको ट्राई कीजिएगा, लेकिन हौसला रख के ट्राई कीजिएगा। सिस्टम रीस्टार्ट भी हो सकता है, फैटल एरर्स भी आ सकती हैं, and then it can take a lot of memory as well, जो यहाँ पे मेरे साथ भी हो रहा है। By the way I will run these things in a notebook, और नोटबुक आपको मैं सेंड कर दूंगा, तो इंशाल्लाह ये रन करेगी। Obviously it takes a lot of calculation in one minute और टू, तो आप खुद सोचें कि कितनी रैम चाहिए। मेरे पास हैवी सिस्टम है, मैं उस पर इसे रन करूंगा। रन करने के बाद आपको एक रन की हुई नोटबुक विद रिजल्ट्स भेजूंगा, आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, आप इसको एच टी एम एल में एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं and you can make a P D F as well. This was about E D A.